Hello friends, welcome back to our YouTube channel Ayurveda hacker. कल हमने जब हरितकी की वीडियो बनाई थी तो हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम आपको ऋतु हरितकी के बारे में एक डिटेल एक्सप्लेनेशन देंगे, क्योंकि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अगर मैं सच बता रही हूँ, अगर आपने ये वीडियो पूरी देख ली तो आपको ऐसा लगेगा कि आपको अमृत मिल गया है। इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जानकारी आपके लिए कुछ हो ही नहीं सकती है, क्योंकि आज मैं आपको ऐसी चीज़ बताने वाली हूँ जिससे आप सालों साल जवान रह सकते हैं, आपकी बॉडी को रिजुविनेटिव पावर मिलेगी। मतलब ये आपके लिए एक बहुत ही बड़ा चमत्कार, बहुत ही इम्पॉर्टेंट जानकारी है। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के एंड तक। चलिए देखते हैं। ये जो ऋतु हरितकी होता है, इसका मतलब होता है कि सीजनल यूज़ ऑफ हरितकी। आप हर सीज़न में हरितकी को किस किस चीज़ के साथ लें कि आपकी बॉडी को रिजुविनेटिव पावर मिले, आप सालों साल ऐसे ही जवान रहें, आपकी बॉडी में पावर रहे। तो इसी को हम कहते हैं ऋतु हरितकी। जो मौसम है, जो सीज़न है, वो अलग-अलग जब इनका वेरिएशन होता है तो उसमें हमारी बॉडी में कुछ अच्छे इम्पैक्ट आते हैं और कुछ बुरे। तो जो बुरे प्रभाव होते हैं हमारी बॉडी में सीज़न के वजह से, तो उनको बैलेंस करने के लिए हरितकी को अलग-अलग चीज़ों के साथ, अलग-अलग हर्ब्स के साथ यूज़ करते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत ही बेहद ही फ़ायदेमंद होता है। तो अब हम देखेंगे कि किस ऋतु में हमें हरितकी को किस चीज़ के साथ खाना चाहिए। चलिए, पहला सीज़न ग्रीष्म ऋतु में, यानी समर सीज़न में, मतलब जून और जुलाई के महीने में हमें हरितकी को गुड़ के साथ खाना चाहिए। जो जैगरी होता है गुड़, उसके साथ हमें इसका सेवन पानी के साथ करना चाहिए इन इक्वल अमाउंट। जैसे अगर आप दो ग्राम गुड़ ले रहे हैं तो आपको दो ग्राम ही हरितकी का पाउडर लेना है और इसे पानी के साथ आपको खाना है। ठीक है, क्या होता है इस ग्रीष्म ऋतु में कफ कम होता है और वात बढ़ता है, तो इसी चीज़ को बैलेंस करने के लिए हम हरितकी को गुड़ के साथ यूज़ करते हैं। वर्षा ऋतु यानी रैनी सीज़न, इसमें हमें हरितकी के दो ग्राम पाउडर को सैंधव लवण यानी रॉक सॉल्ट दो ग्राम, मतलब ये भी इक्वल अमाउंट में, और पानी के साथ यूज़ करना चाहिए in the morning before food. खाना खाने से पहले मॉर्निंग में हमें ये लेना चाहिए। वर्षा ऋतु में क्या होता है कि इसमें रिगरसली इंक्रीज होता है वात एक्टिविटी का, इसलिए इसे बैलेंस करने के लिए हमें हरितकी को सैंधव लवण के साथ लेना चाहिए। तीसरी ऋतु शरद ऋतु यानी अक्टूबर और नवंबर के बीच में, इसमें हमें हरितकी को शर्करा, शक्कर, शुगर के साथ लेना है।
ये भी इसी तरीके से सुबह खाने के पहले दो ग्राम Haritaki का चूर्ण और दो ग्राम शर्करा इसको लेना है पानी के साथ। अक्टूबर और नवंबर के महीने में क्या होता है कि वात कम होता जाता है और पित्त बढ़ता जाता है, तो इस चीज़ को बैलेंस करने के लिए हम शक शर्करा को Haritaki के साथ लेंगे। चौथी ऋतु हेमंत ऋतु यानी दिसंबर और जनवरी, इसमें हमें Haritaki को अदरक या फिर शुंठी के साथ लेना है, ये भी इक्वल अमाउंट में। इस हेमंत ऋतु में क्या होता है कि पित्त जो है कम होता जाता है, तो ये जो जिंजर या फिर शुंठी है ये इसको बैलेंस करता है। इस वजह से हमें Haritaki को अदरक के साथ लेना चाहिए। पांचवी ऋतु शिशिर ऋतु यानी फरवरी एंड मार्च में, इन महीनों में कफ जो है तेज़ी से बढ़ता है, इसलिए हमें Haritaki को पीपर, पिपली, इंग्लिश में इसे लॉन्ग पेपर भी बोलते हैं, इसके साथ में हमें Haritaki का यूज़ करना चाहिए। बसंत ऋतु यानी अप्रैल और मई के महीने में, मतलब अर्ली स्प्रिंग भी बोलते हैं इसे, तो इस महीने में आपको क्या करना है कि आपको Haritaki को मधु के साथ लेना है। बसंत ऋतु में कफ बढ़ता है, कफ काफ़ी अमाउंट में बढ़ जाता है, क्योंकि जो कफ शिशिर ऋतु में इकट्ठा होता है हमारी बॉडी में, वो वसंत ऋतु में सूर्य की किरणें जब पड़ती हैं हमारी बॉडी पे तो वो पिघलना शुरू हो जाता है, तो हमारी बॉडी में कफ बहुत बढ़ जाता है। इस वजह से हमें Haritaki का यूज़ मधु के साथ करना चाहिए, यानी इसे भी इक्वल अमाउंट में ही लेना चाहिए। इससे हमारा जो कफ है वो बैलेंस होता है। इसी तरह हम Haritaki को अपनी दिनचर्या का एक बहुत बड़ा हिस्सा बना सकते हैं और अपनी बॉडी को स्वस्थ रख सकते हैं। आप सोचिए कि सिर्फ एक ड्रग, सिर्फ और सिर्फ एक ड्रग अलग-अलग चीज़ों के साथ मिल करके आपकी बॉडी में कितना अच्छा इफ़ेक्ट दे रही है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, ये जो Haritaki है वो एक बहुत ही अच्छा विरेचक द्रव्य भी है, यानी किसी को मतलब डाइजेशन में प्रॉब्लम है, किसी का डाइजेशन अच्छे तरीके से नहीं हो रहा है, स्टूल पास नहीं हो रहा है, तो आप इसे रात में गुनगुने पानी के साथ एक चम्मच या दो चम्मच जितना आपको असर करे खा करके सो जाइए, आपको ज़रूर ही इससे फ़ायदा मिलेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए हो ज़रूर लाइक करिए और जिन्हें इसकी ज़रूरत है उन्हें शेयर करिए। Thank you so much.